Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक होम्योपैथिक दवा Thuja Occidentalis के बारे में जानकारी दूंगा। ये दवा आपने अक्सर सुनी होगी, मस्से को ठीक करने के लिए आपने कभी ना कभी इसका उपयोग किया होगा, अगर नहीं किया है तो सुना ज़रूर होगा। लेकिन ये दवा बहुत कारगर है बहुत अलग-अलग बीमारियों में, जैसे कि वॉट्स, जैसे कि अगर किसी को ट्यूमर हो जाता है या ओवर ग्रोथ हो जाता है या fungal infection हो जाता है, तो ये दवा बहुत कारगर है, खासकर इसका मदर टिंचर। तो आज हम Thuja Mother Tincture के बारे में जानकारी देंगे कि Thuja Mother Tincture आप कैसे यूज़ करें, कौन-कौन सी बीमारी में यूज़ कर सकते हैं, क्या सिम्टम्स हो तभी आप ये मेडिसिन यूज़ करें। इंटरनली एक्सटर्नली आप इसे ले भी सकते हैं, पी भी सकते हैं और इसे लगा भी सकते हैं। तो कैसे इसका उपयोग करें, आज मैं पूरी जानकारी इस video में दूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा ईमेल आईडी drkirtivikramsingh parihar at the rate Gmail dot com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लिख भी सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूं, कोई भी ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है और ना ही मैं किसी को मेडिसिन भेजता हूं। तो अगर कोई मैसेज सेक्शन में फेक अकाउंट से मैसेज आए तो वो मैं नहीं हूं। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं Thuja Mother Tincture के बारे में। तो थूजा एक ऐसी दवा है जो आपने अपने आसपास ज़रूर देखा होगा इसका पेड़, और मैं पेड़ की पिक्चर लगा देता हूँ। पिक्चर आपने देखी और समझ गए कि आपके आसपास या आपके गार्डन में ये पेड़ अ, लगा रहता है, थूजा का पेड़ लगा रहता है और इसी से इसका अर्क बनाया जाता है, इसी से इसका मदर टिंचर बनाया जाता है और फिर इसका उपयोग किया जाता है। तो मोस्टली Thuja Mother Tincture का उपयोग वॉट्स में किया जाता है। मोल्स को निकालने के लिए ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है और fungal infection की ग्रोथ के लिए बहुत इफेक्टिव है। तो चलिए हम सबसे पहले जानते हैं कि Thuja Mother Tincture आप अगर इंटरनली लेंगे, अगर आप इसको पीना चाहें तो कौन-कौन सी प्रॉब्लम में आप इसे पी सकते हैं, कौन-कौन से सिम्टम्स में आप इसका उपयोग कर सकते हैं, कैसे आप इसका उपयोग कर सकते हैं, कैसे पी सकते हैं। सबसे पहले चलते हैं कि कॉमन प्रॉब्लम्स में आप कौन-कौन से कॉमन प्रॉब्लम्स में, कौन-कौन सी कॉमन बीमारियों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं, इंटरनली आप इसे पी सकते हैं। तो Thuja Mother Tincture आप वॉट्स की कंडीशन में पी सकते हैं। अगर आपको मस्से हैं, खासकर जो मस्से आपने कभी मस्से गौर से देखे हों तो आपको मस्सों के जो बाहरी थोड़ा सा गोभी जैसा ऐसा फूल जैसा दिखता है, इस तरह के मस्सों के लिए ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। वॉट्स के लिए ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आ, काले वॉट्स हों या स्किन कलर के वॉट्स हों, दोनों में ही ये दवा बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और अगर आपके गले के आसपास बहुत वॉट्स हैं या अंडर आर्म्स में बहुत वॉट्स हैं तो Thuja Mother Tincture का उपयोग करें। कैसे उपयोग करना है? सिंपल है, आधा कप पानी लीजिए, उसमें Thuja Mother Tincture लगभग 10 से 15 बूंद डालिए, इसे सुबह और शाम पीजिए। लगाने का तरीका मैं लास्ट में बताऊंगा वीडियो में, तो बने रहिए। दूसरा, इसे आप मोस्टली मोल्स में उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको तिल की समस्या है, मोल्स की समस्या है, तो Thuja Mother Tincture आधे कप पानी में 10 से 15 बूंद डालिए और सुबह और शाम पीजिए। लगाने का तरीका मैं आखिरी में बताऊंगा। इसके अलावा ये लाइपोमा के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो अगर आपको लाइपोमा है या फाइब्रोमा है, मोस्टली अगर आपको ट्यूमर है और फैट डिपोजिशन है, लाइपोमा हैंड्स में बहुत ज़्यादा होता है, पेट में आपको अगर छोटी छोटी गठाने हैं और लाइपोमा है, तो Thuja Mother Tincture लगभग पंद्रह बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करिए। ये दवा बहुत कारगर है और कम से कम इसे एक महीने लीजिए। अगर वो जो गठाने होंगी ना, मैं अपने एक्सपीरियंस से ये आपको बता रहा हूँ कि गठाने हल्की सी मुलायम हो जाएंगी और अगर वो मुलायम हो जाए और थोड़ी कम हो जाए तो फिर आप इसका उपयोग लगभग तीन से चार महीने ज़रूर करिए। ये बिल्कुल सेफ़ और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और इसे पीने से आपको बहुत लाभ होगा लाइपोमा में। फाइब्रोमा में भी इसका उपयोग किया जाता है, चाहे वो यूट्राइन फाइब्रॉइड हो। ये दवा बहुत कारगर है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देती है। इसे आप 10 से 15 बूंद आधे कप पानी पे दिन में दो बार सुबह शाम लेंगे, लगातार लेंगे तो धीरे धीरे कम होगा फाइब्रोमा और उसके बाद धीरे धीरे पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। तो ये मेडिसिन बहुत कारगर है, लेकिन मोस्टली लाइपोमा और फाइब्रोमा में मेडिसिन यूज़ करने से पहले आप एफ एन ए सी ज़रूर करा लें इसकी, और उसके बाद उसमें लिखा रहता है कि लाइपोमा है या फाइब्रोमा है, क्या है आपको, और फिर अकॉर्डिंग टू डायग्नोसिस मेडिसिन लेंगे तो और बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। सिर्फ गांठ कहीं पर है और सीधा सीधा आप Thuja Mother Tincture लेंगे तो वो गांठ किसी भी तरह की हो सकती है, तो उसकी जांच कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये ज़रूर आप करा लीजिएगा, डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है। तो गांठ में थूजा का उपयोग बहुत लाभकारी और लाभदायक है और इसका उपयोग ज़रूर आपको करना चाहिए। इसके अलावा आँखों में स्टाई की प्रॉब्लम होती है, बिलौनी की समस्या होती है। अगर आपको बार-बार बिलौनी होती है और ख़ासकर बिलौनी होने के बाद वो बिलौनी ठीक नहीं हो रही है, मतलब मोस्टली उसमें दर्द तो नहीं है लेकिन गठान बनी हुई है। कई बार क्या होता है, जैसे ही हमें स्टाई होता है हम एंटीबायोटिक खा लेते हैं, वो गठान बन जाती है और गठान ठीक नहीं होती। ऐसे में Thuja Mother Tincture आप दस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार पीजिए, कम से कम एक से डेढ़ महीने तक। और साथ ही साथ इसके कैल्केरिया फ्लोर सिक्स एक्स पोटेंसी में छः गोली सुबह और शाम चूसिए। ये मेडिसिन बहुत कारगर रहती है स्टाई के लिए और ख़ासकर जब गठान हो जाती है आँखों में, उसके लिए ये मेडिसिन बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा अगर नाक में नेज़ल पॉलिप की समस्या है, आपको बहुत ज़्यादा एलर्जी की समस्या है, तो Thuja Mother Tincture का उपयोग करें। लगभग 10 बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार पिएं और इसे आप लगातार कंटिन्यू करें। एक मुंह में अगर आपको किसी तरह का जैसे म्यूकोसील की प्रॉब्लम होती है या हल्का सा छोटा सा पॉलिप है, मुंह में कई बार हो जाता है। अगर आपके मुंह में पॉलिप है या कभी-कभी टंग में वेरिकोसील की प्रॉब्लम हो जाती है, जो टंग है वो पूरी नीली पड़ जाती है, अगर इस तरह की प्रॉब्लम है या टंग में fungal infection की समस्या है तो थूजा बहुत कारगर दवा है। Thuja Mother Tincture आप लगभग 10 से 15 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें। अब सीधा चलते हैं पेट की तरफ, तो आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है, पेट फूलता है, पेट साफ नहीं होता। Thuja Mother Tincture लेने से पेट बहुत अच्छा साफ होता है और गैस की समस्या ठीक होती है। खासकर बच्चों में मेसेंट्रिक लिम्फ नोड एनलार्जमेंट की प्रॉब्लम होती है, जिसके कारण उनका पेट में हमेशा दर्द बना रहता है। ऐसी प्रॉब्लम में मेसेंट्रिक लिम्फ नोड एनलार्जमेंट की कंडीशन में थूजा का उपयोग बहुत कारगर होता है और Thuja Mother Tincture आप लगभग पाँच से दस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार देंगे बच्चों को तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर बड़ों को ये प्रॉब्लम है तो लगभग दस से पंद्रह बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार दीजिए। इसके अलावा दोस्तों ये प्रोस्टेट एनलार्जमेंट, मतलब हमारे बुजुर्गों को प्रोस्टेट की समस्या होती है, थूजा बहुत कारगर तरीके से असर करती है प्रोस्टेट एनलार्जमेंट में। प्रोस्टेट में अगर इन्फेक्शन है, प्रोस्टाइटिस की समस्या है तो भी ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। यूरेथ्रल स्ट्रिक्चर की प्रॉब्लम है तो भी ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। पेशाब रुकता है, रात में पेशाब आपको बार बार होता है, Thuja Mother Tincture आप लगभग पंद्रह बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करिए। ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है और अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। आपको गोनोरिया की समस्या है तो आप Thuja Mother Tincture लगभग पंद्रह बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें। ये मेडिसिन बहुत कारगर है और बहुत ही इफेक्टिव है। लास्ट में यह fungal infection के लिए भी बहुत ही कारगर दवा है। Fungal infection है आपको, खासकर उसमें ज़्यादा खुजली नहीं होती, लेकिन जो स्किन है वो बहुत हार्ड हो गई है, स्किन बहुत मोटी हो गई है और बहुत भद्दी हो गई है, बहुत सालों से fungal infection है जो कि ठीक नहीं हो रहा है, Thuja Mother Tincture लगभग दस बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार पिए। और लास्ट में, सबसे लास्ट में, अगर आपको बवासीर की समस्या है, जो ओवर ग्रोथ है और जो वेरिकोज वेन है, जिसको हम नॉर्मली जो बोलते हैं कि जो piles बाहर निकला हुआ है, दर्द नहीं है, ना ही चुभन है ज़्यादा, ना ही आपको ब्लीडिंग होती है, लेकिन वो हमेशा बाहर निकला रहता है। आप Thuja Mother Tincture लगभग पंद्रह बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार यूज़ करें, ये दवा बहुत कारगर है। अब चलते हैं Thuja Mother Tincture को हम किन किन प्रॉब्लम्स में लगा सकते हैं और कैसे हम इसका उपयोग करें। तो ये Warts के लिए सबसे इफेक्टिव दवा है, खासकर अगर आप Thuja Mother Tincture का उपयोग करते हैं और कॉमनली यूज़ करते हैं एक्सटर्नली, तो ज़्यादातर हम Warts में यूज़ करते हैं। अगर आपको मस्सों की समस्या है, गले में मस्से हैं, अंडर आर्म्स में मस्से हैं, कहीं पर भी शरीर में मस्से हैं या मोल्स की समस्या है, आपको तिल की समस्या है, मस्सों की समस्या है, एक और रहता है मिलिया, बच्चों को मिलिया की समस्या होती है और आजकल बड़ों को भी होती है। तो मिलिया एक तरह का Warts है और अलग-अलग तरह के पेपिलोमा में ये दवा बहुत कारगर और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। मोलस्कम नाम की एक प्रॉब्लम होती है, उसमें भी आप Thuja Mother Tincture का उपयोग कर सकते हैं। मस्सों में आप दिन में तीन से चार बार लगाएं। तो इसका लगाने का तरीका बहुत सिंपल है, आप रुई के साथ भी लगा सकते हैं। मैं तो आप बोलूँगा कि अगर आप हाथ साफ कर लीजिए, Thuja Mother Tincture सीधा लीजिए और उसके बाद जहाँ भी मस्से हैं अच्छे से लगाइए, एब्जॉर्ब होना चाहिए, बढ़िया अच्छे से लगाइए, हल्का रगड़िए, दिन में तीन बार लगाइए कम से कम, और जल्दी ठीक करना हो तो आप पांच बार लगाइए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे मस्सा जो है वो सूख रहा है, मुरझा रहा है। अगर ये मस्सा मुरझा रहा है इसका मतलब है कि वो कारगर तरीके से असर हो रही है थूजा का और मस्सा ठीक हो जाएगा। बस आपको कंटिन्यू करना है, एक भी दिन का गैप नहीं करना, और वो बिल्कुल झड़ जाएगा। अगर गैप करते हैं तो फिर वो अपने आप ही उसको ऐसा जैसे नहीं होता कि अगर आप किसी पेड़ को काटना चाहें तो धीरे-धीरे काटें, धीरे-धीरे, हालांकि पेड़ काटना नहीं चाहिए, सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ। आप अगर काटना बंद कर देंगे तो वो फिर, फिर से ग्रो करने लगेगा। वैसे ही अगर Thuja Mother Tincture एक या दो दिन लगाना आपने बंद कर दिया तो मस्सा वापस से उतना ही बड़ा हो जाता है और फिर उसमें उतना ही समय होता है, लगता है। तो आपको Thuja Mother Tincture regular use करना है, हर दिन यूज़ करना है और दिन में पाँच बार यूज़ करिए। और मेरा ये एक्सपीरियंस है कि पंद्रह से पंद्रह दिन से लगभग एक महीने के अंदर आपका मस्सा झड़ जाएगा। कई लोगों का तो एक दो दिन में ही झड़ जाता है, लेकिन मैक्सिमम आप एक महीने मान के चलिए। रेगुलर लगाइए, टाइम पे लगाइए, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मस्सों के अलावा ये दवा fungal infection के केसेस में भी इसका एक्सटर्नली उपयोग किया जाता है। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि fungal infection हो, ज़्यादा ईचिंग ना हो, बहुत स्किन हार्ड हो गई हो, वहाँ पर बहुत खुरदुरापन, बहुत स्किन गंदी, पूरा भद्दी ब्लैक दिख रही हो, और एक्जिमा में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इस तरह की कंडीशन में और ओवर ग्रोथ मतलब जो आपकी स्किन है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर fungal infection सालों से स्किन जो है वो बाहर निकल आती है, उस तरह की कंडीशन में ये दवा बहुत कारगर है और वहाँ पर भी आप लगा सकते हैं। दिन में तीन बार इसका उपयोग करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके अलावा ये Corns में भी बहुत ही इफेक्टिव कारगर दवा है। अगर आपको कॉर्न की समस्या है, पैरों में कॉर्न होता है, तो वहाँ पर Thuja Mother Tincture लीजिए, थोड़ा सा रुई लीजिए और एक मेडिकल से आप पेपर टेप ला सकते हैं, मेडिकल या कहीं भी पेपर टेप आपके घर में मोस्टली रहता है वो। तो आप थोड़ा सा Thuja Mother Tincture उसमें रुई में आप डालिए और जहाँ पर कॉर्न है वहाँ लगा के पेपर टेप मार दीजिए और बारह बारह घंटे में चेंज करते रहिए, एक महीने में कॉर्न पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। Thuja Mother Tincture corn के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। और इसके अलावा कहीं पर भी ओवर ग्रोथ हो, जैसे आपको lipoma है, वहाँ भी ऊपरी तौर पे आप लगा सकते हैं, लेकिन उतना कारगर नहीं है। मोस्टली ये मस्सों में, fungal infection में, कॉर्न में इसका उपयोग एक्सटर्नली किया जाता है और इंटरनली मैंने आपको बताया कि किस किस कंडीशन में आप Thuja Mother Tincture का उपयोग कर सकते हैं और कैसे आपको Thuja Mother Tincture का उपयोग करना चाहिए। तो मैंने लगभग Thuja Mother Tincture के सभी उपयोग आपको इस video में बताए हैं। कैसा लगा आपको ये video ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं और आपको इसके अलावा कोई और उपयोग के बारे में जानकारी हो या आपने कभी उपयोग किया हो Thuja Mother Tincture का, तो ज़रूर मैसेज सेक्शन में आप लिखिएगा। आपका एक्सपीरियंस दूसरों के भी काम आता है, तो ज़रूर आप लिखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.